Hi everyone, next JS project के इस पार्ट के अंदर हम लोग लोकेशन वाली लिस्ट को बनाने वाले हैं और उसको बैनर के साथ में डिस्प्ले करवाएंगे। एक बार के लिए मैं इस लोकेशन लिस्ट की पूरी फंक्शनैलिटी दिखा देता हूँ, बाद में हम लोग पॉइंट्स के ऊपर आएंगे, आपको ज़्यादा क्लैरिटी आएगी इसकी फंक्शनैलिटी देख के। देखो, लास्ट वाले पार्ट के अंदर मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे सिलेक्ट प्लेस के ऊपर हमें एक लिस्ट दिखेगी लोकेशंस की, और वो कहाँ से आएगी, एपीआई के साथ, जो एपीआई हम लोगों ने लास्ट वाले पार्ट के अंदर बनाई थी। सो, अगर मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ तो एक हमें यहाँ पे ड्रॉप डाउन दिखाई देती है, यहाँ पे आप देख पा रहे हो, और इसमें से कोई भी एक आइटम यानी कि कोई भी एक लोकेशन में जैसे सिलेक्ट करूंगा तो वो लोकेशन उठ के इस सिलेक्ट प्लेस वाले इनपुट बॉक्स के अंदर आ जाएगी और ये जो ड्रॉप डाउन है ये हाइड हो जाएगा। जैसे कि मान लो मैं अभी के लिए गुड़गांव सेलेक्ट करता हूँ तो गुड़गांव सेलेक्ट करते ही ड्रॉप डाउन मेरी हाइड हो चुकी है और यहाँ पे आप देख सकते हो लोकेशन यहाँ पे सिलेक्ट हो चुकी है। अब मैं नोएडा को सिलेक्ट कर सकता हूँ, दिल्ली को, किसी भी लोकेशन को सिलेक्ट कर सकता हूँ। अभी तीन ही लोकेशन क्यों दिख रही हैं, बिकॉज हमारे डेटाबेस के अंदर अभी के लिए कुछ ही एंट्रीज हैं और तीन ही लोकेशन वहां पे बनते हैं, जैसे मैंने आपको लास्ट वाले पार्ट के अंदर बताया था। तो ये सारी की सारी फंक्शनैलिटी इस पार्ट के अंदर हम लोग बनाने वाले हैं। ऑलराइट, सो क्या करना पड़ेगा उसके लिए, सबसे पहले हम लोग एपीआई कॉल करेंगे जो लास्ट वाले पार्ट के अंदर बनाई थी। देन लोकेशंस का जो डाटा आएगा उसको स्टेट के अंदर स्टोर करेंगे। लोकेशन को हम लोग डिस्प्ले करेंगे यहाँ पे, यहाँ पे इस तरीके से डिस्प्ले करेंगे मैप फंक्शन का यूज़ करके। देन थोड़ी बहुत हमें स्टाइल भी यूज़ करनी पड़ेगी, और जो लोकेशन है ना इसको इनपुट बॉक्स के साथ में कैसे हाइड शो करना है, कैसे लोकेशन को सिलेक्ट करवाना है, ये सब कुछ भी हैंडल करने वाले हैं। ऑलराइट, ये हमारी प्लेलिस्ट है Next JS Project की, थर्टी पार्ट्स आ चुके हैं और भी बहुत सारे पार्ट आने वाले हैं। बहुत सारी न्यू चीज़ें देखने को मिलेंगी प्लेलिस्ट के अंदर आपको। Next JS की सारे के सारे फीचर ऑलमोस्ट यहाँ पे कवर हो जाएंगे। सो पूरी प्लेलिस्ट देखना आराम से बैठ के, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। ऑलराइट, अब हम लोग कोड के ऊपर चलते हैं और सबसे पहले जो हम लोगों ने यहाँ पे फंक्शनैलिटी बनाई है इसके कोड को मैं हटा देता हूँ। सो सारी की सारी जो कोड हमने करी थी, फंक्शनैलिटी करी थी, वो मैंने हटा दिया है। और अगर आप इसको पूरा का पूरा ओपन करोगे इस तरीके से तो आपको यहाँ पे दिखेगी पूरी की पूरी सिलेक्ट बॉक्स और एंटर फूड आइटम वाली इनपुट फील्ड्स, राइट। एक चीज़ चेक करी, जैसे ही आ, हम लोग वापस से हमने कोड हटाया ना, तो ये वाली जो दोनों इनपुट फील्ड्स थी ये थोड़े डिस्टॉर्टेड हो गए हैं। अगर यहाँ पे मैं इंस्पेक्ट एलिमेंट को हटा देता हूँ तो ये प्रॉपरली दिखते हैं। तो मैं थोड़ी सी जो विथ है ना इसको थोड़ा छोटा करना पड़ेगा ताकि ये इंस्पेक्ट एलिमेंट के साथ भी हमें प्रॉपरली दिखे। सो, वो काम एक बार के लिए पहले कर लेते हैं और थोड़ा क्विक भी रहने वाला है, इसमें ज़्यादा टाइम लगेगा नहीं। सो, इसके लिए हमें जाना पड़ेगा ग्लोबल डॉट सी एस एस वाली फाइल के अंदर, और जो हम लोगों ने यहाँ पे ना सेवेंटी परसेंट किया है इसको मैं अभी के लिए सिक्सटी परसेंट कर देता हूँ। देन जो यहाँ पे लोकेशन है इसको मैं यहाँ पे फोर्टी फाइव परसेंट एंड ट्वेंटी फाइव परसेंट करके देखता हूँ ये कैसा दिखेगा। तो अब देखो ये थोड़ा सा हमें प्रॉपर दिख रहा है, और अगर थोड़ा सा हम लोग आगे भी करते हैं स्टिल ये हमें प्रॉपर दिख रहा है, राइट। सो ऑलराइट, एक चीज़ तो सॉल्व हुई। अब हम लोग क्या करते हैं, हमारी एपीआई को कॉल करते हैं वापस से, और उसके लिए हमें ये वाला पेज नहीं, एक्चुअली जो पेज डॉट जेएस जो मेन पेज है हमें वो ओपन करना पड़ेगा, ये वाला, राइट। तो मैं यहाँ पे सबसे पहले यूज इफेक्ट जो हुक है उसको कॉल करता हूँ, उसको एक्चुअली बनाता हूँ यहाँ पे, एंड देन इसके अंदर एक फंक्शन को कॉल करेंगे। फंक्शन का नाम आप वैसे तो जाओ कुछ भी रख सकते हो, मैं यहाँ पे फंक्शन का नाम रख देता हूँ लोड लोकेशंस, राइट। एंड अब ये फंक्शन मुझे बनाना भी पड़ेगा बिकॉज ये बना हुआ नहीं है और ये एक ही बार कॉल होना चाहिए, तो मैं इस तरीके से इसको बना देता हूँ, डिपेंडेंसी पास कर देता हूँ। तो यहाँ पे कांस्टेंट एक कांस्टेंट लूँगा लोड लोकेशन का, ये एक एरो फंक्शन रहने वाला है और एक्चुअली एक असिंक फंक्शन भी रहेगा। अगर मैं यहाँ पे असिंक फंक्शन बनाऊँ तो देन इसके अंदर हमें एपीआई कॉल करनी पड़ेगी, एपीआई का यूआरएल भी हमें चाहिए। अच्छा एक चीज़ और है, इस फंक्शन के अंदर ना, इस पेज के अंदर हमें यहाँ पे यूज क्लाइंट डिक्लेयर करना पड़ेगा बिकॉज यहाँ पे हम लोग इसको क्लाइंट कंपोनेंट बनाने वाले हैं, बिकॉज यूज स्टेट वगैरह यहाँ पे यूज हो रहा है ना। ऑलराइट, सो अब हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले एपीआई का यूआरएल चाहिए, तो लोकल होस्ट, इसके बाद में एपीआई के यूआरएल पे जाएंगे, एपीआई कस्टमर और लोकेशंस। देखो हमारी तीनों लोकेशंस यहाँ पे दिख रही हैं, इस पाथ को हम लोग यूज करने वाले हैं। सो, मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, लेट रिस्पॉन्स लूंगा एक, और रिस्पॉन्स के बाद हम लोग यहाँ पे फेच यूज करेंगे, फेच एपीआई मेथड यूज करेंगे इस तरीके से। अब जो रिजल्ट आएगा हमारा रिस्पॉन्स का वो हमें पता है कि जेसन फॉर्मेट में नहीं होता, सो मैं इसको जेसन फॉर्मेट में कन्वर्ट करूंगा और ये भी प्रॉमिस रिटर्न करता है, तो इसको हैंडल करने के लिए हम लोग यहाँ पे भी अवेट लगा देंगे। अब हम लोग सिंपली यहाँ पे चेक करेंगे कि अगर रिस्पॉन्स के अंदर सक्सेस ट्रू आया है तो इस डाटा को हम लोग एक स्टेट के अंदर स्टोर करवा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक स्टेट ले लेता हूँ, स्टेट का मैं यहाँ पे नाम रख लेता हूँ लेट से लोकेशंस, एंड इसको अपडेट करने के लिए लिखेंगे सेट लोकेशंस, और जो बाय डिफॉल्ट वैल्यू होगी वो आप चाहो तो एक ब्लैंक एरे रख सकते हो, ठीक है जी। देन हम लोग यहाँ पे सेट लोकेशन यूज करेंगे, सेट लोकेशन, और यहाँ पे क्या करेंगे, रिस्पॉन्स डॉट रिजल्ट ये इसमें डाल देंगे। एक बार के लिए मैं यहाँ पे कंसोल भी करवा के देख लेता हूँ कि जो हम लोगों ने स्टेट बनाई है उसके अंदर कुछ आ भी रहा है कि नहीं आ रहा, राइट। यहाँ पे आएंगे और यहाँ पे मैं कंसोल ओपन करके देखता हूँ, तो इसको रिफ्रेश करूँगा मैं, एंड देखो हमारे पास यहाँ पे लोकेशंस तीनों की तीनों प्रॉपरली आ रही हैं, ठीक है जी। अब हमें क्या करना है, इस कंसोल की तो हमें ज़रूरत खैर नहीं है, बट अब हमें जो ये लोकेशंस हमें मिल गई हैं इसको हमें यहाँ पे डिस्प्ले करवाना है। कहाँ पे, जो हमारा फर्स्ट वाला इनपुट फील्ड है ना, इसके साथ ही करवा देंगे यहाँ पे। अब इसके साथ हम लोग स्टाइल कैसे यूज़ करेंगे वो डोंट वरी, इसकी टेंशन लेने की जरूरत नहीं, वो आपको बता दूंगा। बट अभी के लिए सबसे पहले लोकेशन के ऊपर एक मैप फंक्शन लगाएंगे। मैप फंक्शन लगा के यहाँ पे क्या करने वाले हैं, एक अच्छा इसके बाहर ना हमें एक यूएल भी डिक्लेयर करना पड़ेगा, तो मैं एक यूएल ले लेता हूँ, यूएल लिया और इसको हम लोग क्लोज करेंगे यहाँ पे, यूएल ये क्लोज हो गया, और जो यहाँ पे क्लोज हुआ इसको मैं यहाँ पे हटा देता हूँ, राइट। अब इसके अंदर हमें यहाँ पे लिस्ट्स भी लेनी पड़ेंगी, और जो हम लोगों ने ये ब्रेसेस ली है ना ये थोड़ी बेटर नहीं रहेंगी, हम लोग यहाँ पे राउंड ब्रेसेस ले लेते हैं। और यहाँ पे ये करता हूँ एक एल आई लूँगा, इसको यहाँ पे बंद भी कर दूंगा। देन इसके अंदर से हमारे पास निकलने वाला है आइटम, और यहाँ पे मैं आइटम को डिस्प्ले भी करवा दूँ। और जैसे हम लोग यहाँ पे आइटम करेंगे तो कुछ है तो सही, देखो आइटम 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 कुछ हो तो गया प्रिंट, तो इसको इस तरीके से लिख देंगे। तो अब देखो ये लोकेशन आ तो गई है, बट ये व्हाइट कलर के अंदर है, बिकॉज जो इसका बैकग्राउंड कलर है ना वो व्हाइट है। तो इसके लिए हम लोग क्या कर सकते हैं, थोड़ी सी हमें स्टाइल करनी पड़ेगी एक्चुअली। सो स्टाइल करने के लिए क्या करते हैं, इस लोकेशन को क्लास दे देते हैं। सो मैं यहाँ पे करता हूँ क्लास नेम लोकेशन लिस्ट, ये ले लेते हैं, ठीक है। अब इसकी थोड़ी स्टाइल करेंगे हम लोग यहाँ पे, इसका मैं यहाँ पे ले लेता हूँ डॉट लोकेशन लिस्ट, इस तरीके से लेंगे, राइट। सो जैसे ही हमने लोकेशन लिस्ट ली तो हमें ये यहाँ पे भी दिख जाएगी, यहाँ पे इसकी स्टाइल करेंगे तो बेटर रहेगा, यहाँ से हमें सारी की सारी चीज़ें दिखती रहेंगी, ठीक है। सो मैं इसकी स्टाइल यहाँ पे ही ऐड करता हूँ। सबसे पहले हम लोग इसका क्या करते हैं, आ, कलर चेंज कर देते हैं। सो इसका मैं यहाँ पे कलर लूँगा, ब्लैक ले लेता हूँ, ज़ीरो ज़ीरो ज़ीरो, तो हमें कुछ यहाँ पे दिखने लगा। उसके बाद में जो ये लिस्ट स्टाइल टाइप ना, इसको नन कर देता हूँ, लिस्ट स्टाइल टाइप नन, ताकि ये तीनों चीज़ें हट जाएं। टेक्स्ट अलाइन कर देता हूँ इसका लेफ्ट में अलाइन, और जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है इसकी पोजीशन कर दो एब्सोल्यूट। जैसी एब्सोल्यूट करोगे ये इसके नीचे आ जाएगी, देखो राइट। अभी हमें थोड़ी सी ये बेटर दिख रही है, जैसे पहले थी वैसे की वैसे दिख रहेगी। अब क्या करेंगे, इसका बैकग्राउंड कलर कर देते हैं, बैकग्राउंड कलर, और ये कर देते हैं हम लोग इसका एफ एफ एफ। अब इसकी जो पैडिंग है वो जीरो कर दो, मार्जिन है वो भी जीरो कर दो, ये टॉप पे आ गया। और जो मार्जिन लेफ्ट है ना, मार्जिन लेफ्ट इसको कर देते हैं माइनस फाइव पिक्सल, इस तरीके से थोड़ा सा यहाँ पे इधर भी हो गया, ऑलराइट। और इसके अंदर कुछ है करने का, लेट मी थिंक, अगर हम लोग इसमें कुछ और कर सकते हैं तो आ, हाँ एक इसका बॉर्डर भी दे सकते हैं, border one pixel, border one pixel solid, and यहाँ पे डाल देते हैं ट्रिपल सी, राइट। तो थोड़ा सा हमें ये दिखने लग गया। अब मैं क्या करता हूँ, इसको कॉपी करूँगा और यहाँ पे पेस्ट कर दूंगा।
Now the next चीज आएगी डॉट लोकेशन। इसकी जो एल आई है ना, इसका भी हमें थोड़ा सा स्टाइल करना पड़ेगा। अब यहाँ पे आते हैं एंड देन इसके ऊपर थोड़ी सी इसकी भी स्टाइल कर देते हैं। अब इसके लिए सबसे पहले इसकी जो विड्थ है ना, थोड़ी सी इसको इंक्रीज करते हैं, 150 पिक्सल कर देते हैं इसकी, राइट, 150 पिक्सल। ये थोड़ी सी बढ़ गई। चाहो थोड़ा सा और भी इंक्रीज कर सकते हो इसको, फॉर एग्जांपल आप चाहो तो इसको 180 वगैरह भी कर सकते हो, जितना भी आपको ठीक लगे आप उतना कर सकते हो। देन इसके हम लोग थोड़ी पैडिंग ले लेते हैं, 5 pixel, border bottom 1 pixel solid, और उसके बाद में इसका कलर दे देते हैं ये वाला, ठीक है। एंड देन इसका कर्सर दे देते हैं पॉइंटर। तो अब देखो जैसे इस पे होवर करेंगे तो सिलेक्ट वाला एक ऑप्शन सा भी दिख रहा है, राइट। तो अब इसको हम लोग कॉपी करके यहाँ पे रख देते हैं इस तरीके से। Here we go. So style वाला पार्ट हमारा पूरा हो चुका है। अब हम लोग आते हैं वापस यहाँ पे। तो सबसे पहली चीज यहाँ पे क्या है कि ये जो लोकेशन हो गए, जैसे इस पे क्लिक करते हैं सिलेक्ट होके यहाँ पे दिख जानी चाहिए, सबसे पहली चीज ये है। इसको हाइड वगैरह हम लोग बाद में करवाने वाले हैं। सो, उसके लिए मैं क्या करूंगा, यहाँ पे एक और कांस्टेंट लूंगा और यहाँ पे इसका नाम रखूंगा, एक स्टेट लूंगा सेलेक्ट लोकेशन, राइट, या फिर कर सकते हैं हम लोग सेलेक्टेड लोकेशन, और यहाँ पे लिखेंगे सेट सेलेक्टेड लोकेशन, और जो बाय डिफॉल्ट इसकी वैल्यू होगी वो आप चाहो तो यूज स्टेट के अंदर ब्लैंक भी रख सकते हो, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, राइट। सो जो इसकी वैल्यू रहेगी ये हमें दिखनी चाहिए इनपुट फील्ड के अंदर। सो मैं यहाँ पे सिंपली लिखता हूँ वैल्यू, और यहाँ पे लिख देंगे वैल्यू के साथ में इसका नाम। अब ये सेलेक्ट कैसे होगी, जैसे ही हम लोग इसके ऊपर क्लिक करेंगे। सो मैं सिंपली क्या करता हूँ, एक ऑन क्लिक फंक्शन बनाता हूँ, ऑन क्लिक, और इस ऑन क्लिक के ऊपर, इवन ऑन क्लिक के ऊपर ना हम लोग फंक्शन क्या करते हैं, हाँ फंक्शन बना सकते हैं। इसका नाम मैं यहाँ पे रखता हूँ handle list item, item, alright. अब मैं यहाँ पे करता हूँ कॉन्स्ट लेंगे हैंडल लिस्ट आइटम, और ये एक एरो फंक्शन रहेगा। इसके अंदर हम लोग क्या करते हैं, इसके अंदर जो हमारे पास लोकेशन है ये चाहिए होगी, राइट। तो इसको मैं यहाँ पे भी एक एज अ एरो फंक्शन के साथ कॉल करता हूँ और यहाँ पे पास कर देता हूँ आइटम। सो इसके अंदर जो हमारे पास आइटम आएगा, यानी कि जो Location आएगी वो हमारी स्टेट के अंदर चली जाएगी। सो अब इसको मैं जैसे सिलेक्ट करता हूँ तो देखो ये प्रॉपरली काम कर रही है, अच्छे से ये आ भी रही है, ठीक है। अब इसको हाइड भी तो करवाना है, ये भी तो चक्कर है ना। तो हाइड करवाने के लिए हमें एक और स्टेट लेनी पड़ेगी बेसिकली। यहाँ पे आप ले सकते हो शो location comma set show location, और यहाँ पे लिखेंगे यूज स्टेट बाय डिफॉल्ट, जो इसकी वैल्यू रहेगी फॉल्स रहेगी, कि इसको बाय डिफॉल्ट दिखाना नहीं है। और जैसे ये फॉल्स रहेगी तो इसको आप सिंपली कहाँ यूज़ करोगे ना, इस तरीके से यूज़ करोगे। तो अब आप देख सकते हो कोई भी लोकेशन आपको नहीं दिख रही है। जैसे इस पर क्लिक करते हैं तो लोकेशन हमें दिखनी चाहिए। तो अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे आ, इसके साथ ऑन क्लिक एक इवेंट ले लेता हूँ और इसके ऊपर हम लोग क्या करने वाले हैं, सेट शो लोकेशन, इसको मैं कर देता हूँ ट्रू। सो अब हम लोग यहाँ पे आएंगे, इस पर क्लिक करेंगे, लोकेशन दिख रही है और जैसे सिलेक्ट करेंगे तो ये बंद भी होनी चाहिए, राइट। सो बंद करने के लिए क्या करेंगे, इसके ऊपर ही सेट शो लोकेशन, इसको हम कर देते हैं यहाँ पे फॉल्स। सो इसको फिर से चेक करते हैं, यहाँ पे आते हैं, किसी भी एक लोकेशन को सिलेक्ट करेंगे, सेलेक्ट होगी और वो हाइड हो जाएगी, इस तरीके से आप देख पा रहे हो, राइट। सो ऐसे हम लोग किसी भी लोकेशन को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसमें कुछ डाउट है, कुछ इशू है तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर पूछ सकते हो। एंड प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक करना, कमेंट सेक्शन में फीडबैक देना बिल्कुल मत भूलना। नेक्स्ट वाले पार्ट में क्या करेंगे, जैसे ही हम लोग यहाँ पे लोकेशन सिलेक्ट करेंगे ना, इस लोकेशन के बेस के ऊपर जो भी उस लोकेशन में रेस्टोरेंट होंगे यहाँ पे उसकी लिस्टिंग दिखाना शुरू कर देंगे हम लोग। Alright, thank you so much for watching this video and please channel को सब्सक्राइब करो, वीडियो को लाइक करो, कमेंट सेक्शन में फीडबैक दो। ये आपके लिए कंप्लीटली फ्री ऑफ कॉस्ट है, बट इससे मुझे बहुत वैल्यू मिलती है, ये मुझे बहुत मोटिवेशन देता है और ये मेरा पेटीएम का डोनेशन नंबर है। Thank you guys, thank you so much.